हेलो दोस्तों, मैं हूं आर्या रॉय और आप देख रहे हो intro bikes YouTube channel. Bikes और स्कूटर से रिलेटेड हर एक टाइप के इन्फॉर्मेशन, एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन आपको इसी चैनल में मिलते हैं और मिलते रहेंगे। So make sure that you have subscribe to my channel intro bikes and pressed the bell icon. अगर आप इस चैनल पर नए हो, पहली बार देख रहे हो, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कीजिए। दोस्तों आज का वीडियो है Honda Hornet 2.0 के बारे में और क्या ये बाइक ख़रीदने के लायक भी है, प्राइस कितना है, माइलेज कितना मिलेगा और पिकअप अच्छा तो है ना, ये सारे इन्फॉर्मेशन आपको इसी वीडियो में देखने को मिल जाएगा। तो इस वीडियो को आप स्किप किए बिना पूरा देखिए।
ये है आपके सामने the all new Honda Hornet 2.0 2022 edition. ये लेटेस्ट एडिशन है, आप देख सकते हैं इसका लुक्स बहुत ही मस्कुलर और एग्रेसिव लुक्स है। मैं आपको इसका वॉक अराउंड दिखा देता हूँ पहले। ये है इसका बॉडी ग्राफिक्स, आप देख सकते हैं रेड के साथ ब्लैक का कॉम्बिनेशन है और ये मेरून रेड टाइप का कलर है और ये मैट कलर है। आप देखिए इसका मैट कलर कॉम्बिनेशन है, तो देखने में बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है और थोड़ा गेमर गेमिंग एडिशन टाइप मतलब बाइक लग रहा है, बहुत ही बढ़िया लग रहा है। और ये इसका गोल्डन यूएसडी फॉर्क, इसके बारे में मैं आपको बाद में बताऊंगा। और ये देखिए इसका साइड प्रोफाइल, इसमें आप देख सकते हैं स्प्लिट सीट आपको मिल जाता है और ग्रैब रेल भी मिल जाता है। और ये देखिए इसका हैंडल बार और इसका फुल्ली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल। अब ये देखिए ये है इसका टायर, फ्रंट टायर आप देख सकते हैं, इसमें 110 बाई 70 17 सेक्शन का ट्यूबलेस टायर आपको देखने को मिल जाता है। और ये डायरेक्शनल टायर है तो पत्थर वगैरह घुसने के चांसेस बहुत ही कम है इसमें, और स्पोर्टी लुक्स भी इम्पार्ट करता है बाइक को। और दोस्तों ये है इसका रियर टायर, इसमें आपको 140 बाई 70 17 सेक्शन का टायर देखने को मिल जाता है। और ये भी मैनूवरिंग के टाइम में बहुत काम आता है बाइक को, अगर आप इधर उधर मैनूवर कर, करना चाहते हैं तो उसमें ये बहुत ही अच्छा काम आता है। और बहुत ही ज़्यादा चौड़ा टायर है, मतलब आपको वीडियो में ही समझ में आ, आ रहा होगा, तो बहुत ही ज़्यादा चौड़ा टायर है ये। अब ये देखिए ये है इसका फ्रंट डिस्क ब्रेक, आप देख सकते हैं बहुत ही बड़ा दिखने में है। और क्या कहूँ, मतलब ये पेटल डिस्क कहते हैं इसको, ठीक है। इसका जो आप देख सकते हैं कि जैसे फूलों के पंखुड़ी होते हैं उस टाइप के डिज़ाइन है इसका। तो पेटल डिस्क बहुत ही ज़्यादा एफिशिएंट होता है और ये 276 mm का डिस्क ब्रेक है विथ सिंगल चैनल ABS। और ये देखिए ये है इसका रियर डिस्क ब्रेक, ये भी पेटल डिस्क आप देख सकते हैं और इसमें आपको 220 mm का डिस्क ब्रेक मिलता है। तो इसका ब्रेकिंग एफिशिएंसी ओवरऑल बहुत ही अच्छा है, मतलब डुअल चैनल आपको एबीएस मिलता तो थोड़ा और अच्छा हो जाता, लेकिन single channel ABS with dual disc brake भी ठीक है, मतलब काम चल जाएगा इससे।
अब ये है दोस्तों होंडा हॉर्नेट का स्टिकर, आप देख सकते हैं बॉडी के ऊपर क्या कलर लग रहा है, मतलब बहुत ही बढ़िया ग्राफिक्स है। आप देख सकते हैं रेड के ऊपर ब्लैक और वाइट का जो कॉम्बिनेशन किया गया है, एकदम मतलब लुक्स को एक अलग लेवल पे लेके जा रही है। और इंजन के सामने इंजन गार्ड भी है। और ये है दोस्तों इसका यूएसडी फॉर्क गोल्डन कलर में, आप देख सकते हैं गोल्डन यूएसडी फॉर्क यानी कि अपसाइड डाउन फॉर्क आपको सिर्फ इसी बाइक में देखने को मिलते हैं मार्केट में, ठीक है। और ये है इसका रियर सस्पेंशन, इसमें मोनोशॉक सस्पेंशन दिया गया है। तो ओवरऑल बहुत ही अच्छा खासा आपको सस्पेंशन सेटअप मिलने वाला है। और ये देखिए दोस्तों, ये है इसका इंजन, इसमें आपको 184.40 सीसी सिंगल सिलेंडर 4 स्ट्रोक आपको इंजन मिल जाता है, एसआई इंजन मिल जाता है, यानी कि स्पार्क इग्निशन इंजन। और दोस्तों इसका मैक्सिमम पावर आउटपुट है 12.7 kilowatt at the rate 8500 RPM, जो कि सफिशिएंट पावर आउटपुट है इस सेगमेंट के हिसाब से। और इसका मैक्सिमम टॉर्क है 16.1 newton metre at the rate 6000 RPM। दोस्तों इसका बोर है 61 mm और स्ट्रोक है इसका वह 63.09 mm। और इसका फ्यूल सप्लाई सिस्टम के बारे में कहा जाए तो इसमें आपको PGM FI यानी कि प्रोग्राम्ड फ्यूल इंजेक्शन सिस्टम आपको मिल जाता है। तो और इसमें दोस्तों सेल्फ स्टार्ट अवेलेबल है, आप देख सकते हैं कि का कोई ऑप्शन नहीं है इसमें। और इसका जो ओवरऑल परफॉर्मेंस है इंजन का बहुत ही बढ़िया है। होंडा का इंजन है तो भरोसा पूरा है इसके ऊपर। और होंडा अपना इंजन का जो क्वालिटी है वो उसमें कोई भी मतलब कंप्रोमाइज़ नहीं करता, क्वालिटी ए क्लास है बिल्कुल। तो इंजन को लेकर ज़्यादा टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। और ये देखिए इसका इंजन गार्ड, ये कूलिंग के लिए काम आता है, थोड़ा सा हवा जब आता है तो इसमें वेंटिलेटर्स काम आ जाते हैं। अब ये है दोस्तों इसका फुल्ली मस्क्यूलर फ्यूल टैंक, आप देख सकते हैं टॉप व्यू भी दिखा रहा हूँ, आप इस पर बैठेंगे तो आपको ऐसा कुछ देखने को मिलेगा। और इसमें ब्लैक स्ट्राइप भी दिया हुआ है, आप देख सकते हैं बीच में। और दोस्तों इसका होंडा का थ्री डी लोगो तो मैं क्या बताऊँ, मतलब बहुत ही बढ़िया लग रहा है। और सामने थोड़ा इसमें प्रोजेक्शन दिया हुआ है तो ये लुक को और भी थोड़ा थ्री डी टाइप का दिखा रहा है। और दोस्तों इसका जो फ्यूल टैंक का कैपेसिटी है इस फ्यूल टैंक का वो है 12 लीटर्स, तो काफ़ी सही है। और इसका माइलेज मैं आपको बताऊंगा तो आप विश्वास नहीं करोगे, इसमें आपको 50 के एम पी एल तक का माइलेज मिल सकता है ऑन the highway. जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना, इसमें आपको 50 के एम पी एल तक का माइलेज मिल सकता है ऑन the highway. और यही एक बाइक है जो इस सेगमेंट में आपको इतना मैक्सिमम माइलेज दे सकता है, ठीक है। लेकिन आपको भी थोड़ा मॉडरेट स्पीड में चलाएंगे तो ही इतना माइलेज मिलेगा, मतलब अगर ज़्यादा रश करेंगे तो माइलेज कम हो जाएगा और बहुत स्लो चलाएंगे तो भी माइलेज कम होता है। अब क्योंकि ये एक स्पोर्ट्स बाइक है तो आप इसका Top Speed ज़रूर जानना चाहोगे, तो इसका Top Speed दोस्तों मैं आपको ये भी आपको एक्यूरेट बता रहा हूँ, 130 किलोमीटर पर आवर तक Top Speed आपको इसमें मिल सकता है। इसको आप टूरिंग पर्पस के लिए भी यूज़ कर सकते हो। और इसका जो बॉडी वेट है वो है 142 केजीज़, जो इस सेगमेंट में मतलब इसके हिसाब से थोड़ा लाइट वेट है, तो ये सही रहेगा। और इसीलिए मतलब इसका जो Top Speed है वो थोड़ा ज़्यादा है। और दोस्तों आप देख सकते हो ये है इसका अभी ग्राउंड क्लियरेंस इसका जो है वो है 167 mm, तो काफ़ी अच्छा ग्राउंड क्लियरेंस आपको मिल जाता है। पत्थर वगैरह इंजन में लगने के चांसेस जो है बहुत ही कम है। और ये इसका handle bar, engine kill switch दिया हुआ है। तो अगर आपको एक ऐसा कॉम्बिनेशन वाला बाइक चाहिए जिसमें आपको सफिशिएंट पावर, टॉर्क, परफॉर्मेंस और overall sporty looks, muscular body, body graphics अच्छा खासा, ये सब कुछ एफिशिएंट इंजन, इस ये सब कुछ आपको एक कॉम्बिनेशन में चाहिए और माइलेज को ज़्यादा सेक्रीफाइस ना करते हुए ये सब अगर आपको मिल जाए तो आई थिंक यही बाइक है जो आपके लिए एक परफेक्ट बाइक हो सकता है, अगर आपका चॉइस ऐसा है तो। तो दोस्तों इसका जो अभी एक शोरूम प्राइस चल रहा है वो है one lakh thirty five thousand nine hundred and fifty seven rupees. ये शोरूम टू शोरूम वेरी भी कर सकता है।
तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, इस पर कमेंट कीजिए, आपके जो भी क्वेरीज है आप ज़रूर पूछिए, अपने दोस्तों के साथ इसको मैक्सिमम शेयर कीजिए। और हाँ, इंट्रो बाइक्स यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि मैं बाइक से रिलेटेड ऐसे ही वीडियोस आपके लिए लाता रहूँगा। Thank you friends.